Hello student, hospital में मैक्सिमम इन्फेक्शन जो होता है वो हाथों से फैलता है और उसको रोकने का जो तरीका है वो होता है gloves. बहुत सारे लोगों को ये gloves जो है वो पहनने का सही तरीका या सही टेक्निक जो नहीं पता, तो इस वीडियो में हम आपको gloves जो है वो पहनने के सही तरीके के बारे में बताएंगे, साथ ही हाथ धोने के सही टेक्निक के बारे में भी बताएंगे। सबसे पहले तो आपको सही नंबर के gloves जो है उसका चयन करना है। हर gloves के ऊपर नंबर लिखा हुआ रहता है, आपको अपने हाथ का नंबर जो वो पता होना चाहिए। आपका जो हाथ का नंबर है उसी नंबर का gloves जो है वो पहनना है। इससे बड़ा या छोटा gloves पहनने पर आपको काम कर gloves पहन के काम करने में परेशानी आ सकती है, तो आपको नंबर जो है वो पता होना चाहिए। उसके बाद क्या करना है, आपको एक स्टेराइल सरफेस लेना है या क्लीन सरफेस लेना है। उस क्लीन सरफेस के ऊपर gloves जो है यहाँ से खोलने का होता है, उसको खोल देना है आपको। उसके बाद gloves जो है उसको आपको क्लीन या स्टेराइल सरफेस जो है उसको आपको उसको निकाल के रख देना है। याद रखना है कि ये बाहर वाला एरिया जो होता है gloves का वो अनस्टेराइल है, डर्टी है, लेकिन अंदर वाला जो है स्टेराइल है, तो उसको क्लीन सरफेस या क्लीन एरिया जो है उसको उस पर आपको निकाल कर रख देना है। उसके बाद आपको हैंड वॉशिंग करनी है। हैंड वॉशिंग की जो स्टेप है उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। हैंड वॉशिंग करके आने के बाद फिर क्या करना है आपको कि gloves जो है उसको आपको ओपन करना है। इसके ऊपर क्लियरली जो है वो लिखा हुआ रहता है लेफ़्ट और राइट, तो आपको देख लेना है लेफ़्ट हैंड का कौन सा है और राइट हैंड का कौन सा है। उसके बाद आपको इसको क्या करना है, ओपन कर लेना है, क्योंकि आप हैंड वॉशिंग के हुए इसलिए आपके हाथ क्लियर, इसलिए आप इसको आराम से टच कर सकते हो। अब आपको क्या करना है, जैसे लेफ़्ट हैंड का gloves पहनना है पहले, तो आपको ये जो सरफेस जो है उसको टच करना है जो कि स्किन के कांटेक्ट में आएगा। इस एरिया को हमें टच नहीं करना है जिससे हम patient के कांटेक्ट में या किसी और कांटेक्ट में आता है। तो सबसे पहले आपको फिंगर जो है उससे इसको होल्ड करना है और इस तरह से आपको पकड़ लेना है। पकड़ने के बाद इसको डाउनवर्ड रखना है, नीचे की तरफ रखना है ताकि ग्रेविटी के कारण से वो फिंगर जो है वो ओपन ही रहे। उसके बाद आपको हाथ जो है उसको अंदर ले जाना है। अंदर ले जाने के बाद आपको क्या करना है, सभी फिंगर जो है उसको सेट करना है उसके अंदर, और सेट करने के बाद आपको एक ही बार में जितना पहन सकते हो उतना आपको gloves जो है उसको ले आना है अंदर की तरफ, और उसके बाद आपको छोड़ देना है। ठीक है, अब फिर क्या करना है, दूसरे हाथ का, इस हाथ का पहन लिया, दूसरे हाथ का gloves जो है वो आपको पहनना है। उसके लिए आपको क्या करना है कि अब ये क्योंकि ये स्टेराइल है इसलिए आपको ये अंदर वाले सरफेस को बिल्कुल ही टच नहीं करना है। इसके लिए आप दो फिंगर जो है, दो फिंगर जो है दूसरे gloves जो है उसके काफ जो है उसके अंदर डालनी है इस तरह से। ठीक है, और उसके बाद आपको क्या करना है कि जो राइट हैंड जो है वो अंदर ले जाना है और उसको पहनना है आपको। इसमें भी वही टेक्निक रहेगी, आपको जितना एक बार में पहन सकते हो उतना पहनना है।
और उसके बाद आपको छोड़ देना है। अब क्या करना है, आपको gloves जो है वो पहन लिए, अब आपको सेट करना है। सेट करते समय क्या बात, कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना है आपको कि आपको बाहर का सरफेस जो है उसको टच करना है। gloves हैंड से आपके स्किन को बिल्कुल ही टच नहीं होना चाहिए। तो आपको gloves को इस तरह से पकड़ के फिर आपको सेट करना है, क्योंकि अगर फिंगर में अच्छे से सेट होगा gloves तभी आप तभी आप अच्छे तरह से काम कर पाएंगे, स्लिपरी नहीं होगा और अच्छे से काम कर पाओगे। इसको सेट करने के बाद फिर आपको क्या करना है, इसको होल्ड करना है यहाँ से और इसको भी सेट करना है आपको। स्किन जो है उसको gloves बिल्कुल ही टच नहीं होना चाहिए हमारा, क्योंकि gloves का जो आउटर सरफेस जो है वो स्टराइल है। इसको सेट करने के बाद फिर आपको फिंगर को सेट करना है। फिंगर को कभी भी आपको इस तरह से सेट नहीं करना है, मतलब इस तरह से सेट करते हैं बहुत सारे लोग, उससे क्या होता है, इसके अंदर एयर होती है, एयर के कारण से gloves जो है वो पंचर हो सकता है और पंचर हो गया तो gloves पहनने का कोई मतलब नहीं रहेगा। फिंगर को आपको आराम से इस तरह से सेट करना है, एक एक फिंगर को। फिर इस हाथ की फिंगर को भी इस तरह से आपको सेट कर लेना है आराम से एक एक करके। gloves जो है वो सही माप का होना चाहिए। अगर माप अगर अलग होगा तो ये gloves जो है आपको पहनने में परेशानी आएगी या फिर पहनने के बाद भी आपको काम करने में दिक्कत आ सकती है। तो इस तरीके से आपको gloves जो है वो पहन लेने हैं। उसके बाद जो आपको काम करना है वो काम करना है, स्टिचिंग लेनी है या ड्रेसिंग करनी है, जो भी काम है वो। अब एक हैंड वॉशिंग जो है उसके बारे में बात करेंगे कि हैंड वॉशिंग जो है, जो हम जनरली ज़्यादातर लोग करते हैं वो कैसे करते हैं, इस तरीके से करते हैं कि ये साबुन लिया, साबुन लिया और साबुन लेके इस तरीके से हैंड वॉशिंग जो है वो की जाती है नॉर्मली। और इस तरीके से हैंड वॉशिंग करने के कारण से क्या होता है कि बहुत सारे एरिया जो होते हैं, जैसे कि ये एरिया यहाँ पर साबुन नहीं पहुँचा, क्लीन नहीं हुआ, ये एरिया यहाँ पर भी साबुन नहीं पहुँचा, क्लीन नहीं हुआ, ये एरिया जो है वो देखते हैं तो वो भी क्लीन नहीं हुआ। उसके अलावा अंदर जो ग्रुप्स होते हैं ये वाला एरिया वो भी क्लीन नहीं हुआ, इस तरह से ये इस एरिया जो है वो भी क्लीन नहीं हुआ, ये एरिया जो है वो भी क्लीन नहीं हुआ, ये एरिया जो है वो क्लीन नहीं हुआ। मतलब ग्रुप्स जो होते हैं हाथों के बीच में जो ग्रुप्स होते हैं हमारे वो क्लीन नहीं होते, और वो क्लीन नहीं होने के कारण से वहाँ से इन्फेक्शन जो होता है वो फैल सकता है। तो उसके लिए हैंड वॉशिंग की एक टेक्निक होती है, शॉर्ट फॉर्म जो है उसका वो है सुमन के। उस टेक्निक से हमें हाथ को धोना है ताकि पूरा हाथ जो है वो अच्छी तरह से स्टराइल हो जाए। हाथ जो है उसको कम से कम दो मिनट तक आपको धोना है। धोना कैसे है सुमन के टेक्निक के अंदर, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सोप लेना है। सोप लेने के बाद सबसे पहले तो आपको एस फोर सीधा एक बार अंदर से इंटरलॉक करते हुए क्लीन करना है, दोबारा फिंगर को इंटरलॉक करते हुए क्लीन करना है, You for उल्टा, फिर उल्टा आपको क्लीन करना है एक हाथ का, फिर दूसरे हाथ का आपने क्लीन कर लिया। फिर आता है एम, एम फॉर मुट्ठी, मुट्ठी बनानी आपको इस तरीके से क्लीन करनी है। आपको ये जो ग्रूव्स जो है उसको भी आपको क्लीन करना है। एक हाथ के क्लीन करने के बाद फिर दूसरा हाथ जो है उसको क्लीन करना है। इस ग्रूव्स को आपको विशेषकर क्लीन करना है। उसके बाद फिर अंगूठा, अंगूठे को क्लीन करना है। अंगूठे को आपको इस तरीके से क्लीन करना है। रोटेटरी मूवमेंट के अंदर अंगूठे को क्लीन करना है। दूसरे हाथ के अंगूठे के मूवमेंट को रोटेटरी मूवमेंट में आपको क्लीन करना है। उसके बाद फिर एन, एन फॉर नकल, नकल जो इसको आपको क्लीन करना है। नकल को क्लीन रोटेटरी मूवमेंट में पूरे हाथ पर फैलाते हुए क्लीन करना है, ताकि उससे क्या होगा, उंगलियां जो है वो भी साफ़ हो जाएगी और हाथ जो होगा वो भी क्लीन होगा। एक हाथ का क्लीन करने के बाद दूसरे हाथ का भी आपको क्लीन करना है। उसके बाद फिर आता है के, के फॉर कलाई, कलाइयों को आपको क्लीन करना है। रोटेटरी मूवमेंट के अंदर दोनों हाथ की कलाइयों को क्लीन कर लिया तो ये हो गया सुमन के। उसके बाद फिर आता है हाथ ऊपर, तो इस हाथों को फिर आपको एयर में ड्राई करने के लिए ऊपर की तरफ रख लेना है या टिश्यू पेपर जो है उससे आपको इसको ड्राई कर लेना है। इस टेक्निक से यदि आप हाथ साफ करते हो तो आपके बीच के जो ग्रूव्स होते हैं वो फिंगर के जो नेल जो होते हैं उसके अंदर और सब जगह से क्लीन हो जाएगा और इस टेक्निक से इन्फेक्शन जो है उसके फैलने की संभावना भी बहुत ही कम रहेगी। तो ये थी gloves पहनने की सही टेक्निक और हैंड वॉशिंग की सही टेक्निक। अब gloves जो है उसको रिमूव कैसे करना, तो रिमूव कैसे करना है कि ये वाला जो पार्ट जो है हमारा वो डर्टी हो गया है, अंदर वाला एरिया हमारा क्लीन है। तो हमें क्या करना है कि बाहर वाला एरिया जो है उससे ही आपको होल्ड करना है और इसको आपको निकालना है। इस gloves को आपको पूरा नहीं निकालना है, उंगलियों तक निकाल कर फिर आपको छोड़ देना है, क्योंकि यदि आपने इस gloves को पूरा निकाल दिया तो बिना gloves के हैंड के आपको इसको निकालने में परेशानी आएगी gloves को, फिर आपके हाथ डर्टी हो जाएंगे। तो आपको यहाँ तक फिंगर तक ला के उसको छोड़ देना है। फिर आपको क्या करना है, दूसरे हाथ के gloves जो है उसको भी पकड़ना है और पकड़ने के बाद इसको रिमूव करना है। एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपके ग्लव हैंड जो है वो आपकी स्किन को टच बिल्कुल ही नहीं होने चाहिए। इसको भी आधा जो है वो ला के छोड़ देना है फिंगर तक और उसके बाद दोनों फिंगर जो है उसको आपस में इंटरलॉक करवानी है। और gloves जो है उसको आपको 0.5% क्लोरीन सॉल्यूशन जो है उसके अंदर डिस्कार्ड कर देना है। तो ये थे gloves पहनने की सही टेक्निक, हैंड वॉशिंग की राइट टेक्निक और gloves जो है उसको वापस रिमूव करने की राइट टेक्निक के बारे में। और उसके बाद आपको हैंड वॉशिंग कर लेनी है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। Thank you.